हरे कृष्णा मैं हूँ जोद्साचार डॉक्टर विंतर पाठी आप देख रहें लग गुरु कारग्रम लग गुरु कारग्रम में आपका बहुत स्वागत हैं आज हम आपसे बात करेंगे मेश राश के जात्कों के वारे में कि जो मेश राश के जातक हैं उनके लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है उनको लाव क्या मिलेगा विदेश यातरा का यूग है की नहीं घर में संतान सुख की क्या इस्तिए इस सब मैं आज आपको बताऊंगा इसके साथे साथ मैं आपको यह भी बताऊंगा कि सरकारी नोकरी लगेगी या राजनेतिक ल मिलेगा या यात निर्यात से लाव मिलेगा विदेश यातरा का यूग है की नहीं यह सारी बात आज हम आपको बताएंगे इसके साथे साथ हम आपको यह भी बताएंगे कि आपके लिए सुभ अंक क्या है सुभ रंग क्या है और आज आपको क्या सौधनिया बरतनी है उपा से बताने वाले हैं अब आई हम बात करते हैं मेश राशी के जातक हैं उनकी लिए आज का दिन बहुत ही बेहतरीन है आज आपके आर्थिक किस्ति शुद्रिन होगी जो भी प्रयास करेंगे जिस शत्रवे प्रयास करें उसमें आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी सरकारी नोक का शुक मिलेगा दामपत्य जीवन में सुधार होगा रोग और सत्रू परास्त होंगे परयासरत कारों में बड़ी सफलता मिलते हुई दिख रही हैं जो भी आज आप प्रयास करेंगे जैसे नोकरी के च्छतर में ब्यपार के च्छतर में या कोई भी नेतर के आपके अंद करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लाव मिलने की संभवना दिख रही हैं प्रयासरत जो भी प्रयासरत कारे हैं सरकारी नोकरी है वेपार है या नयतरह के कोई कारे करने की योजना बना रहे हैं तो योजनाएं सफल होते हुए दिख रही हैं माली हालत सुद्रिन होगी मा माता-पिता का सुख मिलेगा, नए तरह के कारियों से लाब मिलेगा, किसी भी नए या अज्यात ब्यक्ति से कोई भी डिल न करे, नहीं तो उसमें आपको भारी नुक्सान हो सकता, आपको परिशानी हो सकती है, तिस चार्ज आपको बचना है, परिवारिक जो भी आपकी माता का पूरा सपोर्ट रहेगा, भूमी भौन ज़री आपने खरिदने की योजना बना रखिये, तो उसमें सफलता मिलेगा, अपने अतिंद्रिय ग्यान की बात माने, अपने अंतरात्मा की आवाज को ले करके अगर चलते हैं, तो आपको उसमें बड़ी सफलता मिलेगी, रोग और शत्रू पर थोड़ा सा सौधानी परतने की जोरत है, केरफुल रहने की आवशकता है, दामपत्य जीवन अच्छा रहेगा, माली हालत अच्छी रहेगी, अचानक यातरा से मन आपका उद्वित्न हो सकता है, मित्रों की मिलने से मन परसंद रहेगा, ने तरह का को वहां सूरी देव की आराधना करें, और लाल बस्तू का दान करें, और आज आपके लिए सुभंग एक है, असुभरग लाल है, हरे क्रिश्ना